So hello guys welcome to my channel autism and music मैं हूं Komal Thakur parenting and autistic child और आज के इस वीडियो में आप UDID card के बारे में डिटेल से जानेंगे, जिसको हम लोग यूनिक डिसेबिलिटी आईडी कार्ड बोलते हैं। सो, उससे पहले uh, मैं अगेन एक कॉमन इशू पे बात करना चाहूँगी गाइस uh, जब मैंने डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का वीडियो बनाया था तभी मुझे ये चीज़ महसूस हुई जिस तरह से आपने कमेंट्स किए थे। कि मैंने देखा कि काफ़ी सारे पेरेंट्स के मन में ये एक नेगेटिव धारणा है UDID card को लेके या फिर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट को लेके। और कुछ और कुछ पेरेंट्स से भी मैं मिली हूँ तो वहाँ भी मैंने वही चीज़ महसूस की। तो कॉमनली हमारे दिमाग में ये चीज़ चल रही होती है गाइस कि अगर हम लोग UDID card बनवाएंगे या फिर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनाएंगे अपने बच्चे का तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर ठप्पा लग जाएगा कि हमारा बच्चा जो है वो डिसेबल है। और कुछ पेरेंट्स ऐसे भी होते हैं जो थोड़ा समाज को शो नहीं करना चाहते हैं डरते हैं इस चीज़ से, घबराते हैं समटाइम्स तो it is absolutely okay मैं उसमें कुछ नहीं बोलना चाहूँगी। ये आपका एक पर्सनल व्यू है। लेकिन इतना ज़रूर बोलूँगी गाइस कि थोड़ी देर के लिए खुद को साइड में रख के अपने बच्चे के बारे में सोचिए गाइस। एज ए पेरेंट हम लोग इतने सेल्फिश नहीं हो सकते हैं कि जो अधिकार हमारे बच्चों को दिए जा रहे हैं, जो गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ स्कीम्स हैं हमारे बच्चों के लिए, उन राइट्स को हम लोग सेल्फिश होकर उनसे छीन नहीं सकते हैं। इनफैक्ट ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो भी राइट्स इनको दिए जा रहे हैं वो सब हम लोग एश्योर करें कि हाँ भाई ये राइट तुम्हारे लिए है तो ये सब हम लोग श्योर कर रहे हैं। तो ये एक ड्यूटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है हम पेरेंट्स की। तो गाइज़ जैसे कि अर्नव को अर्नव के फादर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, हम लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज़ भी मिलती हैं, ट्रैवल में एलटीसी भी मिलता है, लेकिन उसके बावजूद भी हम लोग डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बना चुके हैं, UDID card के लिए हम लोग अप्लाई कर रहे हैं। बट आप यहाँ से देख सकते हो कि हम लोग इस तरीके से नहीं सोचते हैं, भले ही उसको वो फैसिलिटीज़ ऑलरेडी मिल भी रही हैं, लेकिन ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हमारे दिमाग में सिर्फ ये चीज़ है कि ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसको हम लोगों को पूरा करना है। सो, मुझे लगता है अगर इस तरीके से आप सोचेंगे तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आपके लिए थोड़ा सा ईजी हो जाएगी डिसीजन लेना कि मुझे अपने बच्चे का UDID card बनाना है या नहीं बनाना है। बाकी इसके बारे में हम लोग डिटेल जानकारी अभी जानेंगे। तो ये जो अभी मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगी, इसके लिए मैंने उम्मीद जो एनजीओ है उनको अप्रोच किया था। इतने दिनों से मैं उसी में लगी हुई थी, काफ़ी टाइम भी लग गया उनको अप्रोच करते करते, उधर से रिस्पांस आने में। तो फाइनली मुझे उन, उन्होंने एक पीडीएफ सर्कुलर प्रोवाइड किया जिसमें बहुत वाकई में बहुत अच्छे तरीके से जो है इंफॉर्मेशन UDID card के बारे में प्रोवाइड की गई है। जैसे कि हम लोग गूगल में जब हम लोग पढ़ने जाते हैं, सर्च करने करते हैं तो मतलब काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजिंग है।
जो भी UDID card के बारे में वहाँ पे दिया है। लेकिन ये जो सर्कुलर मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूँगी, इसमें हार्डली फाइव टू टेन मिनट्स में आप UDID card के बारे में सब कुछ जान जाएंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीके से इसमें जो है वो प्रेजेंट किया है। मैं बोलूँगी कि प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी है, जिस तरह से UDID card के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन विद लिंक इसमें शेयर की गई है। तो ये जो लिंक है, याद रखिएगा, ये लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिलेगा आपको। ये लिंक मैं पिन करूंगी कमेंट बॉक्स में, जहां पे आप लोग कमेंट करते हैं वहीं टॉप पे आपको ये लिंक मिलेगा। तो जो लोग एजुकेटेड हैं वो तो डायरेक्ट इस लिंक के थ्रू जाके ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन को समझ सकते हैं, बहुत ही ईजी है। लेकिन जो पेरेंट्स थोड़ा ज़्यादा एजुकेटेड नहीं हैं, जो रूरल एरिया में रहते हैं, इतना ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो उनके लिए मैं थोड़ा बहुत ये आगे एक्सप्लेन करूँगी क्या क्या इसमें दिया है, क्या क्या बेनिफिट है, कैसे अप्लाई करना है। और इसका एक और तरीका है कि अगर आप इतने ज़्यादा एजुकेटेड नहीं हैं, इतना ज़्यादा आपको फ़ोन का ऑनलाइन का इतना ज़्यादा आइडिया नहीं है, तो आप सिंपली एक काम कीजिए, गूगल पे जाके आप जस्ट ये सर्च कीजिए medical authority near my area, आपके एरिया के पास की मेडिकल अथॉरिटी कौन सी है, तो वहीं पे ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आप लोगों को अवेलेबल होती हैं। तो वहाँ पे आप ऑफलाइन, यानी कि वहाँ पे आपको फॉर्म मिलेगा, वो एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा जिसको आपको फिलअप करना है, और वो सारा प्रोसीजर भी आपको बहुत ही आसान भाषा में समझा भी देंगे। तो इतना भी आप कर सकते हैं अगर आप ये लिंक में आपको डिफ़िकल्टी होती है। और मोर ओवर अगर आप खुद नहीं कर सकते हैं तो किसी एजुकेटेड पर्सन से ये लिंक से आप ऑनलाइन अप्लाई करवा लीजिए। तो अभी चलते हैं, क्या क्या दिया है इसमें, थोड़ा थोड़ा ही मैं एक्सप्लेन करूंगी इसमें। एक और चीज़ मेंशन करना चाहूँगी गाइस कि आप लोगों में से कुछ लोग ये भी पूछेंगे कि जब डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनाया है तो UDID card का क्या मतलब है, आ, क्या डिफरेंस है। तो अभी जो है ये कंपलसरी हो गया है कि अगर आपको गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं, फैसिलिटीज़ हैं, उनका अगर आपको बेनिफिट लेना है तो UDID card अभी मस्ट है। तो ये आ, आगे आप अभी जानोगे जो जो डिसेबिलिटी कार्ड है ये भी इसमें इंक्लूडेड होता है, ये भी इसके लिए कंपलसरी होता है UDID card बनाने के लिए। तो चलिए कुछ फैक्ट्स को इसमें पढ़ते हैं जो इसमें दिए गए हैं। तो इसमें पहला फैक्ट तो यही दिया गया है कि अभी जो स्कीम्स का बेनिफिट आपको लेना है तो UDID card आपको बनवाना ही पड़ेगा। It acts as a single identification proof for children, adults with disabilities across India. तो ये बच्चों के लिए भी होता है और अडल्ट भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। पहली लाइन से तो ये बिल्कुल क्लियर हो रहा है। और ये एक सिंगल आइडेंटिफिकेशन प्रूफ होता है, यानी कि जैसे कि आधार कार्ड होता है हमारा, जिसको आप कहीं भी डायरेक्ट दिखा दो, आ, आ, कोई ज़्यादा हम लोगों को तामझाम करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है ईजी हो जाती हैं अभी जस्ट आधार कार्ड की वजह से ही। तो ये वैसे ही जो है जहाँ भी आपको बेनिफिट लेना है तो सिंपल आपको जस्ट UDID card दिखाना है, बाकी कुछ ताम झाम करना जो है वो आपके लिए नेसेसरी नहीं होगा वहाँ पे। तो एक तरह से ईजी हो जाता है गवर्नमेंट स्कीम का जो बेनिफिट है वो लेने के लिए। तो नेक्स्ट पार्ट है इसका, the UDID card is issued alongside the disability certificate and the minimum percentage of disability to avail all scheme is forty percent and above. तो यहाँ पे ये भी क्लियर है कि ये जो डिसेबिलिटी है, ये जो आप जब आप डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनवाएंगे तो उसमें आपको परसेंटेज आती है कि कितना परसेंटेज है डिसेबिलिटी का। तो ये मेंशन किया है कि 40% होना चाहिए या फिर 40% से अबव होना चाहिए, तभी UD card, UDID card जो है वो आपका जो है वो बन सकेगा। 40% के नीचे के लिए I think ये नहीं है। तो ये तभी पता चलेगा जब आप डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनवाएंगे। तो नेक्स्ट है एज के बारे में। आपका मैक्सिमम ये क्वेश्चन होता है कि age limit क्या होनी चाहिए। तो there are no minimum age criteria to get UDID card and disability certificate. The card will be issued on a temporary denoted by T sign, permanent basis denoted by a P sign based on the age of the child, permanent status after the age of 18 years. तो यहाँ पे ये चीज़ भी बिल्कुल क्लियर हो रही है। जो आप डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट में आए दिन ये कमेंट आता है कि एज कौन सी होनी चाहिए। कुछ लोग बोल रहे हैं कि हॉस्पिटल में हम लोग जा रहे हैं तो बोल रहे हैं छः साल के ऊपर होना चाहिए, पाँच साल के ऊपर होना चाहिए। तो क्लियरली मेंशन किया है यहाँ पे, बिल्कुल ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है ये कि इसमें 18 ईयर से नीचे जो है वो टेम्परेरी का आपको साइन दिखेगा, उसमें जो, जो आपका UDID card होगा, और 18 ईयर के बाद जो है वो आपको परमानेंट का स्टेटस मिलेगा। तो age limit कोई नहीं है। जब भी autism का डायग्नोस हो रहा है मीन्स आप उसी टाइम पे डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट और UDID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो मेंशन हो जाता है उस कार्ड के ऊपर, टी साइन है तो मीन्स ये टेम्परेरी कार्ड है, पी साइन है तो मीन्स परमानेंट। और परमानेंट कब होगा? 18 इयर्स के बाद। नेक्स्ट है this card can have either of these three bands on the left side. तो ये जो कार्ड बनता है UDID card जो होता है, कुछ स्क्रीनशॉट भी मैं यहाँ पे साइड में लगाऊंगी, कुछ कुछ आधार कार्ड के जैसा ही होता है ये दिखने में। तो उसमें particularly white white band white band होता है, येलो बैंड होता है और ब्लू बैंड होता है। Disability certificate is below 40% है तो वाइट बैंड दिया जाता है। यानी कि ये त, ये जो कलर है, ये जो बैंड है, ये बताता है कि डिसेबिलिटी कौन से लेवल पे है, ज़्यादा है, कम है, मीडियम है या सिवियर है। तो वो कार्ड से वो चीज़ भी क्लियर हो जाती है। Uh, the card is issued to all children, adults with disabilities who are recognized under the Rights of Persons with Disabilities uh, RPWD Act 2016. The disabilities considered are as follows. तो इसमें सारी डिसेबिलिटी दी, दी गई हैं जो UDID card के अंडर आती हैं। मैं कुछ कुछ को यहाँ पे रीड करूँगी, जैसे विजुअल इम्पेयरमेंट है, मेंटल इलनेस है, uh, हमारा autism स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर भी इसी में आता है। तो काफ़ी सारी जो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी भी इसी में आती है। इंटर जो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं। तो लगभग बहुत ज़्यादा दिए हैं, कोई 18-19 इसमें डिसेबिलिटीज़ मेंशन की हैं डिफरेंट डिफरेंट, जिसका स्क्रीनशॉट यहाँ पे आपको साइड में दिखेगा तो आप वहाँ से रीड कर सकते हैं। तो ये डिसेबिलिटीज़ जो हैं वो UDID card के लिए ये लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो नेक्स्ट इसका प्रोसीजर है एक्चुअली कैसे अप्लाई करेंगे ऑनलाइन के लिए, वो भी स्टेप बाय स्टेप बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे बताया है। लिंक भी, ये स्क्रीनशॉट भी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा साइड में, लिंक भी दिया हुआ है यहाँ पे। लिंक से आप डायरेक्टली यही लिंक पे टैप करके आपको ऑनलाइन जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे बताया है कि जब आप अप्लाई करते हो तो क्या-क्या स्टेप्स आते हैं उसमें। तो ये वेबसाइट पे जाके आप जब लिंक पे क्लिक करोगे तो एप्लीकेशन फॉर्म आपके सामने आएगा, तो वो आप फिलअप करोगे। नेक्स्ट है उसमें डॉक्यूमेंट आप क्या-क्या अटैच करोगे। डॉक्यूमेंट है passport size photograph size 15 K B to 100 K B। तो जो फोटोग्राफ होता है उसका साइज भी आपको मेंशन किया है, वही आपको लगाना है। थंब प्रिंट और सिग्नेचर, अगर बच्चा सिग्नेचर कर सकता है तो सिग्नेचर करेगा, अगर नहीं कर सकता है तो thumb print. Original copy of Aadhaar card और एनी अदर और any other photo ID card, तो आधार कार्ड की कॉपी भी इसमें आपको अटैच करनी है। Scanned copy of registered disability certificate if anybody has an old certificate, तो यहाँ पे मेंशन नहीं किया है लेकिन गूगल में मैंने पढ़ा था, अगर आपने ऑलरेडी डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनाया है तो वहाँ पे दो ऑप्शन आती हैं, अगर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बना है तो प्रोसीड कीजिए, नेक्स्ट ऑप्शन होती है अगर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट नहीं बनाया है तो आपको दूसरा ऑप्शन आपको वो टिक करने के लिए बोलता है और वहाँ पे आपको डायरेक्ट करते हैं वो लोग, कोई हॉस्पिटल आपको असाइन करते हैं जहाँ पे वो प्रोसीजर आपसे करवाया जाता है डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का। तो ऐसा भी मत सोचें कि नहीं है तो कैसे करेंगे, तो उस फॉर्म में भी वो दोनों ही ऑप्शन आती हैं, है तो भी नहीं है तो भी, नहीं है तो वो लोग अप्लाई कराएंगे आप लोगों के लिए, आप लोगों से डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट के लिए, तो अगर है तो आप वहाँ पर कॉपी लगा देंगे। तो ये दोनों ही काम इकट्ठे ही हो जाएंगे, मतलब अगर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट भी आपने नहीं बनाया है तो दोनों चीज़ें इकट्ठी हो जाएंगी। ये आपको बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे हर चीज़ के लिए डायरेक्ट करते हैं, पूरा गाइड करते हैं। तो ये स्टेप के बाद, एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद, ये डॉक्यूमेंट अटैच करने के बाद आपको डाउनलोड करना है UDID रिसिप्ट, वहाँ पे ऑप्शन आएगा और एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर लेना है। और वो जो आ, उसके बाद है hospital assessment, check the names of assigned hospitals and their addresses. तो ये जो UDID हाँ रिसिप्ट आपको मिलेगी, इसमें क्या होगा कि आपको कुछ हॉस्पिटल असाइन किए जाएंगे और वो हॉस्पिटल आपके ही एरिया के नज़दीक के होंगे, क्योंकि ऑटोमेटिकली जो आप आधार कार्ड वहाँ पे उसका कॉपी जब लगाएंगे तो ऑटोमेटिकली आधार का जो एड्रेस होता है तो उसी से वो कनेक्ट करके आपके एरिया का, नियर बाई एरिया का हॉस्पिटल आपको असाइन कर देते हैं। तो मेंशन uh, यहाँ पे लिखा भी है, वो हॉस्पिटल आपको UDID रिसिप्ट पे असाइंड होंगे, राइट साइड पे लिखे होंगे। Hospitals are assigned based on the Aadhaar card address. तो जो आधार कार्ड का एड्रेस है वहीं पे नियर बाई आपको हॉस्पिटल मिलेंगे। uh, तो parent can visit the assigned hospital to know about the days and timings for UDID assessment. तो यहाँ पे अपॉइंटमेंट आपको नहीं मिलेगी, आपको उस हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा और वहाँ पे आपको डेज और टाइमिंग वहाँ से कंफर्म करना पड़ेगा कि कब आपको असेसमेंट के लिए आना है। तो यहाँ पे ये चीज़ पता चल रही है कि UDID असेसमेंट के लिए आपको बच्चे को उस असाइंड हॉस्पिटल में लेके जाना पड़ेगा। Documents required for the child adults with disabilities. Again उसके बाद आपको ये सब डॉक्यूमेंट रेडी रखने हैं। Two printed copies of UDID receipt and application form, original Aadhaar card and two copies of it, two copies of recent passport size photo, relevant medical assessment document, जो भी डायग्नोसिस है autism का किसी साइकेट्रिस्ट से जो आपने uh, लिया होगा वो डॉक्यूमेंट भी चाहिए। आधार कार्ड की two copies, two copies passport size की और टू कॉपीज़ UDID रिसिप्ट और एप्लीकेशन फॉर्म की आपको लेके जानी है। अब on the day of the UDID assessment, जिस दिन आप UDID असेसमेंट के लिए हॉस्पिटल जाएंगे उस दिन आपको क्या करना है, prepare the case papers from the OPD ward. तो हॉस्पिटल में आपको कौन से वार्ड में जाना है, ओपीडी वार्ड में जाना है। तो उसके आगे मुझे डिस्क्राइब करने का ज़रूरत नहीं है। ये जो मैंने डॉक्यूमेंट आपको पीछे बताए ये सारे आपको कहाँ देने हैं, रिसिप्ट और application form, photo size, photo photo passport size photo और जो जो भी असेसमेंट डायग्नोसिस मिला होगा autism का किसी साइकियाट्रिस्ट से, वो जो डॉक्यूमेंट होगा, ये सब आपको हॉस्पिटल के ओपीडी वार्ड में सबमिट कर देना है। उसके बाद वो आप लोगों को डायरेक्ट करेंगे, सजेस्ट करेंगे कैसे आगे क्या क्या करना है। तो यहाँ पे हालांकि लिखा है उसके बाद भी, आ, लेकिन ये बताने का ज़रूरत नहीं है, जब आप हॉस्पिटल में जाएंगे तो वो अपने आप आपको आगे डायरेक्ट करेंगे कि क्या करना है। तो ये सारा प्रोसीजर होने के बाद यहाँ पे मेंशन किया है कि आप ऐप के ऊपर ही अपना स्टेटस जान सकते हैं कि आपका जो कार्ड है वो कौन सी प्रोसेस में करंट टाइम में चल रहा है। जैसे कि contact your nearest medical authority, verified UDID card, generated UDID card, dispatch. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको ऐप पे, वेबसाइट पे दिखाता रहता है कि प्रोसीजर कहाँ तक पहुँचा है आपको। और ये सारा होने के बाद नीचे लिखा है कि ये सारी प्रोसेस में कम से कम सिक्स टू एट मंथ लग जाते हैं। ये पूरा कार्ड आपको मिल जाए, ये पूरे प्रोसेस में सिक्स टू एट मंथ लग जाते हैं, तो काफ़ी लंबा टाइम है। तो यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर भी दिए हैं, अगर कोई प्रॉब्लम हो सिक्स एट मंथ तक या तक भी अगर आपको नहीं मिल रहा है आपका UDID card पूरा प्रोसेस करने के बाद, तो हेल्पलाइन नंबर दिए हैं, वहाँ पे आप लोग कॉल कर सकते हैं।
अब आते हैं बेनिफिट्स क्या हैं UDID card के, या फिर जो गवर्नमेंट की जो स्कीम्स हैं जो UDID card के अंडर आती हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो सबसे टॉप पे है निरामया हेल्थ इंश्योरेंस। तो इसमें क्या होता है, रिम्बर्समेंट बेस पे होता है। ऐसा नहीं होता कि पह-, पहले से ही पैसा आपको मिल जाए, वो नहीं है। रिम्बर्समेंट जो भी, अ, आप लोग थेरेपीज़ कराते हो, जो भी आपका थेरेपीज़ करा रहे हो, जो भी खर्चा हो रहा है, उस सब का आपको एक प्रॉपर बिल जो है वो जमा करते रहना है और फिर आप उसको रिम्बर्स करा सकते हो, यानी कि वो सारे पैसे आपको मिल सकते हैं। कितना मिल सकता है मिनिमम पर ईयर वन लाख तक यहाँ पे मेंशन किया है कि पर ईयर वन लाख तक आपको मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पे थेरेपी का बहुत अच्छे से कॉस्ट निकल जाएगा, इतना एनफ होगा। तो ये किस किस चीज़ के लिए है, अ, ये, अ, किस, अ, ये जो आपको रिम्बर्समेंट मिलेगी किन किन चीज़ों की मिलेगी, अ, क-, कौन कौन सी प्रॉब्लम में मिलेगी। हॉस्पिटलाइजेशन हो जाता है बच्चे का, सर्जरी हो जाता है, या थेरेपीज़ आप बच्चे को यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है कि अगर थेरेपीज़ भी आप करा रहे हो, मेडिसिन का खर्चा आपको चाहिए, डेंटल का खर्चा चाहिए, डायग्नोस्टिक अगर आप डायग्नोसिस कराने जा रहे हो, आजकल तो आपको पता है कितनी फीस लगती है डायग्नोसिस कराने में भी, तो ये सारे खर्चे जो हैं वो ये जो निरामया हेल्थ इंश्योरेंस है इसके अंडर आते हैं, इसमें आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन जो है समटाइम्स आपके मन में ये चीज़ें आएंगी कि कहाँ अप्लाई करेंगे, कैसे ये रिम्बर्समेंट होंगी चीज़ें। तो अगेन जो मेडिकल अथॉरिटीज़ हैं आपके एरिया के अराउंड, वहाँ पे आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल मिलेगी कि इस स्कीम में मैं अपने, अपना जो कॉस्ट है, खर्चा है, फाइनेंस जो भी हुआ है उसको मैं रिम-, रिम्बर्समेंट कैसे करूँगा। लेकिन इसके लिए ध्यान रखिए आपके पास प्रॉपर बिल होना चाहिए। तो हर बार जितनी बार भी आप सेशन लेने के लिए जा रहे हो, जैसे हम लोग भी, हम लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलती हैं तो मुझे पता है, आ, हम लोगों का भी पैसा रिम्बर्स होता था, तो बिल जो है हम लोगों को प्रॉपरली रखने पड़ते थे। तो जो थेरेपिस्ट है उससे बिल बना के अच्छे से संभाल के रखना है और उसके बाद ये यहाँ पे सबमिट करना है। निरामया हेल्थ इंश्योरेंस के अंडर आएगा ये। तो ये देखिए आप, जो लोग बोलते हैं कि हम लोग थेरेपीज़ को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, आगे के और भी बहुत अच्छे बेनिफिट्स हैं, तो उनके लिए ये बहुत अच्छी चीज़ है, कम से कम हेल्प हो रही है बच्चे को किसी प्रोफेशनल थेरेपिस्ट से थेरेपी मिलेगी। इनकम टैक्स कंसेशन, जो भी केयर गिवर हैं, पेरेंट्स हैं, उनको इनकम टैक्स में जो है वो कंसेशन मिल जाता है। ट्रैवल बेनिफिट्स, जो भी ट्रेन में ट्रैवल करते हैं हम लोग या बस पास बनवाना है तो उस सब में भी आप लोगों को हेल्प मिलती है इसमें। एजुकेशनल सपोर्ट, जो भी स्कूल में अगर एग्ज़ाम के लिए यहाँ पे क्लियरली मेंशन किए हैं ये सब कुछ, reader, writer, extra time, use of calculator etcetera लिखा है, मीन्स बाकी सारी फैसिलिटी जो भी स्कूल में मिलती हैं वो भी तभी मिलेंगी जब UDID card आपके पास होगा। तो UDID card दिखा के आप स्कूल में जाके वो चीज़ें क्लेम कर सकते हैं कि मेरे बच्चे को ये फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए। और अगर UDID card होने के बाद भी कोई स्कूल इन चीज़ों को, ये फैसिलिटीज़ के लिए मना करता है तो उसका मतलब वो स्कूल डायरेक्टली गवर्नमेंट को चैलेंज कर रहा है। तो ऐसा स्कूल कोई नहीं चाहेगा कि मतलब गवर्नमेंट के अगेंस्ट जाए। तो ये वो चीज़ें हैं, डॉक्यूमेंट है जो आप स्कूल में दिखा सकते हो UDID card बनाने के बाद।
लीडल लीगल गार्डियनशिप। तो ये वो चीज़ है कि 18 इयर्स के बाद जैसे कि हमारे बच्चे जो हैं वो इतने समझदार नहीं हो पाते हैं कि खुद का डिसीजन खुद से ले लें, तो उस टाइम पे वैसे अगर नॉर्मल बच्चे हों तो वो उनको इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन अगर 18 ईयर का कोई डिसेबल पर्सन है या फिर autistic बच्चे हैं, स्पेशली autistic बच्चे जो या फिर मेंटल इलनेस वाले जो बच्चे होते हैं, तो उनकी जो है वो लीगल गार्डन गार्डियनशिप लेने में भी UDID card जो है वो आप लोगों को हेल्प करेगा। एड्स एंड अप्लाइंसेस, इसमें क्या क्या मटेरियल, जो भी थेरेपी का जो मटेरियल होता है, जो भी टॉयज़ होते हैं, सेंसरी टॉयज़ होते हैं, फ्लैश कार्ड स्पीच थेरेपी के लिए, जो भी थेरेपी का जो मटेरियल आप लोगों को जैसे जिम बॉल हो गया यूज़ करना होता है, आपकी नीड है हमारे बच्चों की, तो वो सब चीज़ों के लिए भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। वो सब चीज़ें भी आपको यहाँ से फ्री मिल सकती हैं, उनका भी खर्चा जो है वो आप लोगों को पैसा मिल जाएगा। तो ये सब चीज़ें इसीलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे ये स्क्रीनशॉट लगाती जा रही हूँ कि यहाँ से आप देख के ये चीज़ों के बारे में अवेयर होके किसी भी अपने जो भी आपका ये रहेगा, सॉरी मेडिकल अथॉरिटी रहेगी, वहाँ पे जाके आप छानबीन कर सकते हैं और ये सो सारी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। आगे बहुत सारी चीज़ें हैं, लोन रिगार्डिंग भी आप लोगों को ये हेल्प करता है। कल को बच्चा अगर इतना काबिल हो जाता है, खुद का बिजनेस अगर वो खोलता है, उसको लोन की नीड है तो बहुत ही कम वही है, यहाँ पे लिखा हुआ है, तो वो भी आपको ईज़िली मिलेगा, कम ब्याज पे मिलेगा। तो इसमें ये सब कुछ मेंशन है। तो अभी तक आप लोगों को पता चल ही गया होगा कितना ज़्यादा बेनिफिट है इसका हमारे बच्चों के लिए। सो गाइस, UDID card की क्या इम्पोर्टेंस है, ये इस विषय पे थोड़ा सा मेरे हस्बैंड बोलना चाहेंगे। सो स्टार्ट कीजिए।
ये जितने भी आईडी कार्ड्स होते हैं, जितने भी आईडी कार्ड हैं, वोटर आईडी या UDID या जितने भी आधार कार्ड वगैरह हैं, ये खाली इम्पोर्टेंट हमारे लिए नहीं है, हमारे लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, लेकिन इससे गवर्नमेंट के पास डाटा जाता है कि जैसे फॉर एग्जांपल UDID की मैं बात करूं तो इसमें गवर्नमेंट के पास ये डाटा जाता है कि आप जितने लोग अप्लाई करेंगे, कितने एज ग्रुप के, कितने डिसेबिलिटी के, कितने किस तरह के डिसेबिलिटी के कितने लोग हैं, तो उस तरीके से फिर गवर्नमेंट उन चीज़ों के ऊपर विचार करके उस तरीके की पॉलिसीज़ बनाते हैं, तो वो हमारे बच्चों के लिए आगे चल के वो तो फ़ायदेमंद होता है।
और ये हाँ, इसका यही प्रॉब्लम है कि आप आज आप लोग देख रहे हो ना कि कंट्री में इतने ज़्यादा बढ़िया स्पेशल स्कूल हैं ही नहीं गवर्नमेंट बेस्ड, और ना ही अगर हैं भी तो बहुत रेयर हैं और उनकी कंडीशन बहुत ख़राब है। तो कहाँ से होगी जब हम लोग मेंशन ही नहीं करते हैं। ये सब चीज़ें हम लोग पूरी उम्र छुपा के रखते हैं, ये चीज़ें गवर्नमेंट के डाटा में इंक्लूड ही नहीं होती हैं।
इसमें एक और चीज़ है,
तो ये यहाँ पे अगेन हमारी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हम ही दुश्मन बन रहे हैं अपने बच्चों के।
इसमें एक और चीज़ है कि जैसे हमारे पास वोटर आईडी सबके पास है, कोई वोट दे या ना दे या किसी पार्टी को दे कुछ दे, लेकिन वोटर आईडी सबके पास है। वैसे ही आधार कार्ड छोटा है, बड़ा है, अमीर है, गरीब है, सबके पास है। तो वैसे ही इस तरीके से UDID जो है स्पेशल बच्चों के लिए, जो किसी भी डिसेबिलिटी से ग्रस्त हों, उनके लिए ये ज़रूरी है, क्योंकि इससे न केवल बच्चों को आगे जाके जो गवर्नमेंट उसके लिए जो सहायता देगी वो तो देगी, लेकिन उनके पास आगे और डेवलपमेंट करने के लिए बहुत कुछ रहेगा कि इन बच्चों के लिए आगे क्या किया जाए, किससे कैसे क्या किया जाए। क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि जैसे बहुत सारे रेल रेलवे स्टेशन पे अभी जैसे जो अपने फिज़िकल हैंडीकैप्ड वगैरह हैं उनके लिए रैंप अलग से बने हैं ताकि व्हील चेयर वहाँ पे जा सके, एक्सीलेटर लगे हैं। तो ऐसी ऐसी चीज़ें देख के मतलब थोड़ा सा बच्चों के फ्यूचर के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि गवर्नमेंट तक अच्छा डाटा पहुँचे, आपको अपनी फैसिलिटी मिले और बच्चों को हमारे जाने के बाद भी ये चीज़ उनके साथ पूरी ज़िंदगी रहे।
इसमें क्या है ना, मुझे लगता है कि बाकी जो डिसेबिलिटीज़ हैं, जैसे आ, कुछ लोग थोड़े अपंग होते हैं या फिर विजुअल इम्पेयरमेंट है, उनका डाटा मुझे लगता है अच्छे से जाता है, इसलिए उनके लिए थोड़ी अच्छी कंडीशन है, मतलब अच्छी फैसिलिटीज़ हैं। autism बच्चे का और autistic पर्सन का डाटा जो है मुझे लगता है बहुत कम जाता है, इसीलिए कंट्री में इनके लिए अवेयरनेस भी बहुत कम है और हम लोगों को फैसिलिटीज़ भी बहुत कम दिखती हैं। ऐसे लगता ही नहीं है कि इस डायरेक्शन में भी कुछ काम हो रहा है और उसके पीछे मानसिकता यही है क्योंकि हम लोग दर्ज ही नहीं कराते हैं डाटा में कि हाँ हमारा बच्चा autistic है। सो I hope ये सब चीज़ें चीज़ों से आपको ये डिसाइड करने में हेल्प होगा गाइस कि कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है UDID card के लिए अप्लाई करना समाज के प्रति और अपने बच्चों के प्रति अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाइए, बाकी चीज़ों को मत सोचिए। सो I think अगर कुछ बुरा लगा होगा तो उसके लिए सॉरी, आपको अपना समझ के ही हम लोगों ने सारा सजेशन दिया है गाइस। कोई कमी रह गई होगी तो सॉरी, कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा कैसा लगा आपको। So thank you for listening us.